हेलो एवरीवन, नमस्कार। ये वीडियो पर्टिकुलर उन लोगों के लिए जिनको आईएएस के बारे में पता नहीं है, लेकिन एक मन में क्यूरियोसिटी है कि मुझे आईएएस करना है, तो उसके बारे में एक कंप्लीट प्रोसेस के बारे में हम लोग बात करेंगे। कितनी एज रिक्वायरमेंट है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितने अटैम्प्ट हो, तो वो सारी चीज़ें हम कवर करेंगे। एक बेसिक ओवरव्यू टाइप ये वीडियो होगा। जिनको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन है वो इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। तो ये 2020 का एक नोटिफिकेशन के थ्रू मैं आपको समझा रहा हूँ। सबसे पहले आईएएस का एग्जामिनेशन नहीं होता, इसको बोलते हैं सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन। ये आपको ध्यान रखना है। आईएएस जो है एक सर्विस का नाम है। जैसे सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के अंदर वेरियस सर्विसेज के एग्जामिनेशन होते हैं और यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन इसको कंडक्ट करवाता है। ये एक इन्फॉर्मेशन होगी फर्स्ट, ठीक है। हर साल ये एग्जामिनेशन होता है, ये आपको पता होगा और पता होना चाहिए, मतलब अगर नहीं पता तब आपको पता होना चाहिए हर साल एग्जामिनेशन होता है। तो इसके बारे में बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे। और सबसे पहले आप देखोगे जो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन है उसमें आपकी जो फाइनल रैंक आती है, जितनी पोस्ट होगी उसके हिसाब से जो रैंकिंग बनेगी उसके हिसाब से जो सर्विसेज अलॉट होती है। जैसे आईएएस का मतलब होता है इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस या भारतीय प्रशासनिक सेवा। इसके बाद Indian foreign service, Indian police service, यहाँ पर आप वेरियस लिस्ट देखेंगे, कंप्लीट लिस्ट है, ठीक है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पर ये सर्विसेज के बारे में डिटेल से चीज़ें बताई गई है इस पूरे के पूरे पैटर्न के अंदर, ये आप यहाँ से देख सकते हैं। जो मेन मेन चीज़ें हैं मैं वो डिस्कस करूंगा, बाकी ये बहुत लंबा चौड़ा है, वो सारी चीज़ें डिस्कस करना ना तो पॉसिबल है और ना ही आपके पास भी इतना समय होगा। लेकिन एक मोटा मोटा सा जो हिसाब किताब होता है कि क्या ये पूरी की पूरी सर्विसेज है। तो सबसे पहले जो बात करेंगे एग्जामिनेशन में, एग्जामिनेशन में तीन पैटर्न इसके होते हैं। पहला प्री, फिर मेन और फिर इंटरव्यू, ठीक है। प्री के अंदर दो पेपर होंगे, मेंस के अंदर नौ पेपर होंगे और इंटरव्यू जो है फाइनल वो होगा। उसके बाद आपका मेंस और इंटरव्यू इन दोनों का मिला के जो है कंबाइंड स्कोर वो फाइनल मेरिट बनेगी और उसके बाद रैंकिंग अलॉट होगी। यहाँ पर प्रीलिम्स के लिए एग्जामिनेशन सेंटर बताया गया कि इन इन सेंटर में प्री जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाएगी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन। ये सेंटर आप यहाँ से देख सकते हैं, ये सेंटर होंगे प्री के, राइट। ये पूरे के पूरे सेंटर, ये प्रीलिम्स के पूरे के पूरे सेंटर्स की लिस्ट बताई गई है। इसके बाद क्योंकि मेंस में जो है बहुत ही कम बच्चे हो जाते हैं, जैसे पाँच छः लाख से दस हज़ार पे बारह हज़ार पे आ जाते हैं, तो यहाँ पर जो है सेंटर कम बनाए गए हैं और मेजर जो सेंटर होंगे वो कैपिटल सिटी में ही होते हैं, तो यहाँ पर ये देखेंगे, राइट। इसके बाद बात करेंगे प्लान ऑफ एग्जामिनेशन क्या है। मैंने जैसा कि पहले ही बताया था, प्री, मेंस और इंटरव्यू तीन पार्ट है। प्री जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप हो गए, दो पेपर होंगे और एक में हंड्रेड मार्क्स का जनरल स्टडी का पेपर होता है ऑब्जेक्टिव टाइप, जिसमें सॉरी टू हंड्रेड मार्क्स का, जिसमें हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं। सेकंड जो होता है वो एप्टीट्यूड होता है जिसमें एटी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन टू हंड्रेड मार्क्स का होता है। सिविल सर्विसेज जो यहाँ पर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन लिखा गया, प्रारंभिक परीक्षा लिखा गया है, ये ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और उसमें केवल जनरल स्टडी के जो स्कोर है काउंट किए जाएंगे और जो सी सेट है यानी एप्टीट्यूड टेस्ट जो है वो आपका क्वालिफाई एक तरीके से आपको सिर्फ उसमें क्वालिफाई, क्वालिफाई करना, उसका स्कोर काउंट नहीं होगा। इसके बाद मेंस होगा, जो बच्चे प्री क्वालिफाई करेंगे उनका मेंस एग्जामिनेशन होगा, ये रिटन एग्जामिनेशन होगा। रिटन मतलब आपको आंसर लिखना है पूरा, जैसे आंसर शीट पे लिखते हैं, और उसके बाद इंटरव्यू, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस इसमें बताया गया है। इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर आप भारत के सिटीजन होने चाहिए, सारी चीज़ें बताई गई यहाँ पे, और ये पूरी डिटेल बताई गई है। एज लिमिट जो सबसे इंटरेस्टिंग है, एज लिमिट जो है 21 से लेकर 32, ये जनरल के लिए है। इसके बाद अगर आप ओबीसी में हैं या एससी में है, एसटी में है, वो अलग-अलग आपको रिजर्वेशन दिया गया है, वो, वो एज पर द रिजर्वेशन है। तो इसमें आपकी जो एज होती है वो 21 से 32, ये जनरल के लिए है। ओबीसी के 3 साल एक्स्ट्रा मिलते हैं, और जो अगर आप यहाँ पर देखेंगे शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब, इनको 5 ईयर जो एक्स्ट्रा मिलते हैं, और ओबीसी को 3 ईयर एक्स्ट्रा मिलते हैं। ये आपको देख-, देखना है यहाँ पे। इसके बाद क्योंकि 21 से 32 ये काउंट कैसे की जाती है, जैसे 2020 में एग्जामिनेशन है, 2020 का नोटिफिकेशन है, तो 1 अगस्त 2020 से काउंट की जाती है, और यहाँ पर मेंशन भी किया कि 2 अगस्त 1988 और उसके बाद 1 अगस्त, अगस्त 1999, ये नहीं होना चाहिए। यानी आपका जो 21 से 32 साल का क्राइटेरिया है वो आपका 1 अगस्त जिस साल भी एग्ज़ाम आप देंगे, जैसे 2021 में अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो 1 अगस्त 2021 को काउंट करी जाएगी। अगर आप इसमें फिट बैठते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अप्लाई नहीं कर सकते हैं। ये जनरल कैटेगरी के लिए फिर रिपीट कर रहा हूँ। इसके अलावा ओबीसी, एससी, एसटी और ये अलग-अलग रिजर्वेशन जैसे डिफेंस को लेकर, एक्स सर्विसमैन को लेकर, ये यहाँ पर रिलैक्सेशन रिजर्वेशन दिया गया है, वो आपको यहाँ पर आराम से ये पूरा का पूरा नोटिफिकेशन आप upsc की साइट से भी देख सकते हैं। लेकिन मैं ब्रीफ में कुछ चीज़ें जो आपको ब्रीफिंग कर रहा हूँ, ठीक है, ये कुछ चीज़ें हैं। इसके बाद अगर बात करें क्वालिफिकेशन, हमें ग्रेजुएशन चाहिए, जो भी हम ग्रेजुएशन है, अपीयरिंग में भी हम एग्जामिनेशन दे सकते हैं, लेकिन जब इंटरव्यू होगा उससे पहले हमारे पास डिग्री होनी चाहिए, ये रिक्वायरमेंट है, ठीक है। एजुकेशन यहाँ पर जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन लिखी गई है, the candidate must hold a degree of any of the university incorporated by an act of central और स्टेट लेजिस्लेचर, यानी आपके पास एक डिग्री होनी चाहिए, परसेंटेज का कोई इश्यूज नहीं है, परसेंटेज मैटर नहीं करता, आपके पास एक ग्रेजुएशन होनी चाहिए, किसी भी फील्ड में आप ग्रेजुएशन हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद इसके अंदर टोटल अटैम्प्ट की बात करें कि कितने बार आप पेपर लिख सकते हैं, तो जनरल कैटेगरी के लिए 6 अटैम्प्ट अलॉट किए गए हैं, ओबीसी के लिए 9 और एससी और एसटी के लिए वेरियस अटैम्प्ट्स है, उसके बारे में आपको एक बेसिक इन्फॉर्मेशन, यानी एससी और एसटी कम्युनिटी को अटैम्प्ट जो है वो अच्छे खासे दिए गए हैं, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा वेट नहीं करना, ऐसा नहीं कि आप 15 तक अटैम्प्ट देते रहेंगे। मेजर चीज़ें कि आप जितना जल्दी आईएएस बन जाते हो उतना ही बेनिफिशियल होता आगे प्रमोशन में और वो कई सारी चीज़ों के अंदर ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट है। इनके अलावा ये कहीं ना कहीं कोशिश किया गया कि एक जेंडर को लेकर बैलेंस हो, इसलिए रिजर्वेशन तो नहीं है वुमेंस को, लेकिन यहाँ पर इक्वलिटी के साथ जो है ये पूरा का पूरा स्टैंडर्ड होगा। इसकी जो फीस कितनी होती है, 100 रुपये फीस होती है। इसके बाद प्री की, उसके बाद फिर मेंस का आपको फॉर्म भरना है, डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, जब आप प्री क्वालिफाई करते हैं। क्वालिफिकेशन होगी, एज लिमिट होगी, टोटल अटैम्प्ट हो गए, टोटल एग्जामिनेशन जो है दो तो प्री में होंगे और नौ पेपर जो होंगे वो मेंस में होंगे। इसका सिलेबस भी देखेंगे क्या क्या है, नौ पेपर किस किस सब्जेक्ट के होते हैं उसके बारे में भी देखेंगे, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक्स इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इसके बाद अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है, मैं आपको सिलेबस और पेपर बताऊंगा, उसके बीच में आपको एक चीज़ बता देता हूँ। जैसे ही आप प्री, मेंस और इंटरव्यू क्वालिफाई कर जाते हैं और आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हैं, तब आपको एक कॉल आती है और आपको जो है ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा। सबसे पहले आप किसी भी सर्विसेज के अंदर चले जाएं चाहे, लेकिन आपकी जो पहली फाउंडेशन ट्रेनिंग जो होती है Lal Bahadur Shastri national academy of administration में होगी। बाद में अगर आपको दूसरी सर्विसेज अलॉट की गई है तो आप दूसरे जो ट्रेनिंग सेंटर पे जाएंगे। अगर आपको upsc ने आईएएस के रूप में सेलेक्ट किया है तब आप जो है आईएएस में सेलेक्ट होंगे। और इसके अंदर अगर आप देखेंगे जो नो पेपर की मैं बात कर रहा था मेंस की, उसके बारे में हम देखेंगे। ये पूरी डिटेल इन्होंने पूरी मतलब बेसिक से लेके एंड तक डिटेल बताई है, एक एक वर्ड को इन्होंने मेंशन किया। ये यहाँ पर आप प्लान, प्लान ऑफ एग्जामिनेशन देखेंगे तो ये प्री का है, ठीक है। प्री में मैंने पहले भी रिपीट किया था कि हंड्रेड क्वेश्चन पेपर वन में होंगे और पेपर टू में एटी क्वेश्चन होंगे, दोनों के दो सौ, दो सौ नंबर होंगे, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड, टोटल हो जाएगी फोर हंड्रेड। लेकिन जो फाइनल मेरिट बनेगी उसमें केवल जनरल स्टडी के पेपर से काउंट करी जाएगी, यानी सी सेट का जो पेपर होगा या एप्टीट्यूड का जो टेस्ट होता है उसकी मा-, मार्किंग नहीं की जाती। जीरो पॉइंट थ्री थ्री की नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद मेंस के बारे में अगर आप देखेंगे, मेंस की एग्जामिनेशन स्कीम जो है क्या है उसको भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर ये बताएगी, ये ऑफिशियल है, पेपर वन और पेपर टू होगा। सबसे पहले पेपर वन में क्या होगा, जो ट्वेंटी टू लैंग्वेज हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो एट्थ शेड्यूल के अंदर मेंशन की गई उसमें से आपको एक लेनी है और थ्री हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर होगा। पेपर टू के अंदर जो होगा थ्री हंड्रेड मार्क्स का आपका इंग्लिश का पेपर होगा। यहाँ पर ये दोनों पेपर जो क्वालिफाइंग मार्क्स के, अ, क्वालिफाइंग होंगे, यानी इसका स्कोर भी आपके मेरिट में नहीं गिना जाएगा, लेकिन आपको ये क्वालिफाई करना कंपलसरी है, इसके बिना आपका जो है स्कोर काउंट या पेपर ही चेक नहीं होंगे। इसके बाद paper one, paper two, uh, sorry, paper one के अंदर फिर एसए का एक पेपर होगा जिसमें ढाई सौ नंबर के होंगे, और एसए में आप दो एसए देते हैं, पहले एक ही एसए होता था तो अब दो एसए होते हैं one twenty five, one twenty five marks के। जन-, इसके बाद general study, uh, paper one, general study paper two, general study paper three और जनरल स्टडी पेपर फोर, ये आपके चार पेपर होंगे जीएस के। इन सब की इक्विवेलेंट वैल्यू होगी ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ, ठीक है, two fifty, two fifty, two fifty और टू फिफ्टी। ये यहाँ पर आप पेपर देख सकते हैं, जैसे पहला इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर का, ये यहाँ आप आराम से यहाँ से पढ़ सकते हैं, इनके बारे में बताया गया। इसके बाद पेपर, अ, जो छठा और सातवां जो होगा आपका, जिसका स्कोर काउंट होने वाला, ऑप्शनल पेपर्स होंगे। ऑप्शनल में आपको एक लिस्ट दी जाएगी, आपका एक पर्टिकुलर आपको, अ, जो है पेपर लेना है, उसको आपको देना और उसकी भी वैल्यू होगी। इसमें दो पेपर होंगे, two fifty, two fifty and total five hundred, और इसकी जो सब टोटल हो जाएगा वो हो जाएगा सत्रह सौ पचास, ठीक है।
इसके बाद फाइनली जो होगा वो आपका इंटरव्यू होगा और वो 275 का होगा। टोटल वैल्यू जो होगी 2025 होगी और इसके बेसिस पर ही आपका सिलेक्शन होने वाला है। बाकी यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल, सिलेबस, वो सारी चीज़ें इसके अंदर मेंशन की गई है और वो चीज़ें हम बाद में डिस्कस करेंगे। एक, एक ब्रीफ ये कहीं ना कहीं प्रोसेस था जिससे आपको एक ओवरव्यू मिले किस तरीके का एग्जामिनेशन होता है और इसके बेसिस पर आपको रैंकिंग के बाद जो सर्विसेज अलॉट होती है, कैडर अलॉट होता है कि आप किस स्टेट के अंदर किस कैडर के अंदर काम करेंगे, वो चीज़ें सारी मेंशन होती है। वो चीज़ें बाद की, उससे पहले एक कंप्लीट सा प्रोसेस था। तो उम्मीद करेंगे आपको पसंद आएगा। थैंक यू, जय हिंद।